दोस्तों नमस्कार, रीड हिंदी के यूट्यूब पोर्टल पर आपका स्वागत है। दोस्तों हम बात कर रहे थे भक्ति काल पर। पिछले वीडियो में हमने भक्ति काल के सगुण भक्ति काव्य धारा की राम भक्ति शाखा के प्रमुख प्रतिनिधि कवि गोस्वामी तुलसीदास पर बात की थी। आज के वीडियो में हम बात करेंगे भक्ति काल की सगुण भक्ति धारा के कृष्ण भक्ति शाखा के प्रमुख प्रतिनिधि कवि सूरदास जी के बारे में। तो आइए जानते हैं सूरदास जी के बारे में। सूरदास जी का जन्म चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी माना जाता है। इनके जन्म स्थान पर विद्वानों के अलग अलग मत हैं। कुछ विद्वान सीही दिल्ली के पास तथा कुछ विद्वान मथुरा के निकट रुणकता ग्राम मानते हैं। सूरदास जी के बारे में चौरासी वैष्णवों की वार्ता में हमें जानकारी मिलती है, जिसमें लिखा है कि गोवर्धन पर श्रीनाथ जी के मंदिर बन जाने के पीछे एक बार वल्लभाचार्य जी गौघाट पर होते, तब सूरदास जी उनके दर्शन को आए और उन्हें अपना बनाया हुआ एक पद गाकर सुनाया। आचार्य जी ने उन्हें अपना शिष्य बना लिया और भागवत की कथाओं को गाने योग्य पदों में करने का आदेश दिया। उनकी सच्ची भक्ति और पद रचना की निपुणता देख वल्लभाचार्य जी ने उन्हें श्रीनाथ मंदिर जी के श्रीनाथ जी के मंदिर की कीर्तन सेवा सौंपी। यह मंदिर पूरनमल खत्री ने गोवर्धन पर्वत पर संवत पंद्रह सौ छिहत्तर में बनवा कर बनवाया था। सूरदास वल्लभाचार्य जी से दीक्षा लेने एवं उन्हें शिष्य बन जाने के बाद पारसौली ग्राम में रहने लगे। वहीं पर उनका देहावसान हुआ था। इन्होंने जहांगीर के काल में सूर सागर की रचना की। सूरदास गान विद्या में प्रवीण थे। इनके पद विनय और दैन्य भाव के होते थे, लेकिन वल्लभाचार्य जी की शिष्यता के बाद इनके पद का भाव सख्य, वात्सल्य और माधुर्य भाव में बदल गए। इनकी मृत्यु पर विट्ठलनाथ ने कहा था कि पुष्टि मार्ग को जहाज जात है, सो जाकू कछु लेनो हो सो लेऊ। इनकी उपाधियाँ पुष्टि मार्ग का जहाज जो विट्ठलनाथ जी ने कहा, वात्सल्य रस सम्राट, जीवन उत्सर्ग का कवि, खंजन नयन। इनकी रचनाओं की बात करें तो दीनदयाल गुप्त ने सूर की 25 रचनाओं का उल्लेख किया है, जिनमें से सात रचनाएं प्रकाशित हो चुकी हैं, जो इस प्रकार हैं: सूर सागर, साहित्य लहरी, सूर सारावली, सूर पच्चीसी, सूर रामायण, सूर साठी एवं राधा रस केली। इनमें से सूर सागर की रचना भागवत की पद्धति पर द्वादश स्कंद में हुई है। इनका काव्य कृष्ण भक्ति पर आधारित है। सूरदास के पदों में वात्सल्यता प्रमुख है, लेकिन इनके भक्ति का मेरुदंड पुष्टि मार्ग ही है। विजयेंद्र स्नातक ने कहा है कि सूरदास की भक्ति का मेरुदंड पुष्टि मार्ग ही है। वहीं वल्लभाचार्य जी ने अपने शिष्य सूरदास को कहा है कि ये भक्ति का समुद्र है। सूरदास अष्टछाप के कवियों में प्रमुख थे।
अष्टछाप की स्थापना पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में गोस्वामी विट्ठलनाथ जी ने की थी, जिसमें चार शिष्य वल्लभाचार्य जी के थे और चार विट्ठलनाथ जी के। वल्लभाचार्य जी के शिष्य में कुंभन दास, सूरदास, परमानंद दास और कृष्णदास जी थे। वहीं विट्ठलनाथ जी के शिष्य गोविंद स्वामी, नंद नंददास, छीत स्वामी और चतुर्भुज दास थे। इनकी रचनाएं सूरसागर, ये सूरदास की सर्वश्रेष्ठ रचना है, मुक्तक काव्य है। डॉक्टर नगेंद्र ने इसे अन्योक्ति एवं उपालंब काव्य की संज्ञा दी है। इसके आधार स्रोत हैं श्रीमद् श्रीमद्भागवत पुराण, इसके दसम स्कंद का छियालीसवें में सैंतालीसवां अध्याय। भागवत पुराण की भांति ही इसमें बारह स्कंद हैं और दसवें स्कंद में सर्वाधिक पद हैं। दूसरी रचना है इनकी साहित्य लहरी, ये दृष्टकूट है, अतः अर्थ गोपन एवं रहस्यपूर्ण अर्थशैली में राधा कृष्ण लीला, नक्शिक, नायिका भेद एवं अलंकार निरूपण रीतिपरक रचना है। अब आलोचना ग्रंथ, सूरदास जी पर जो आलोचना ग्रंथ लिखे हुए हैं वो इस प्रकार हैं। भ्रमर गीत सार रामचंद्र शुक्ल, महाकवि सूरदास नंददुलारे वाजपेयी, सूर साहित्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, अष्टछाप और वल्लभ संप्रदाय दीनदयाल गुप्त, सूरदास ब्रजेश्वर शर्मा, भक्ति आंदोलन और सूर का सूर का काव्य मैनेजर पांडे। इनकी प्रमुख पंक्तियाँ सूरदास की जो प्रमुख एवं महत्वपूर्ण पंक्तियाँ जो अक्सर परीक्षाओं में पूछी जाती हैं वो इस प्रकार हैं। आज बन कोउबे बन जनि जाई, टोटा है रे गया अहीर घर, कहत सुनाई सुनाई, सबे घोष में भयो कोलाहल, आनंद उर न समाई। दूसरी है हरि किलकत यशोदा की कनिया, निरख निरख मुख कहत लाल मो लाल सो मो निधनी को धनिया। यशोदा हरि पालने झुलावे, हल रावे दुलरावे मलरावे जई सोई कछु गावे। अगली है जसमति मन अभिलाषा करे, कब मेरो लाल घुटुरपन रहेंगे, कब धरनी पग द्वैक धरे। कान चलत पग द्वय द्वय धरनी, सिखावत चलन यशोदा मैया, मैं जानियो ये घर आपनो है या धोखे में आयो, मैया मेरी मैं नहीं माखन खायो। यशोदा बार बार यों भाके, है ब्रज में को हितु हमारो, चलते गोपाल ही राखे। संदेशो देवकी सो कहियो, कहियो जसमत की असीस। कबहू पलक हरि मूंद लेत हैं, कबहू अधर फरकावत, बूझत श्याम कौन तू गोरी, जा दिन मन पंछी उड़ जई है, नंद ब्रज लीजे ठोक बजाए, बिनु गोपाल बैरन भई कुंजय, मधुबन तुम कत रहत हरे। निरखत अंक श्याम सुंदर के, बारह ही बार लगावत छाती, सखी इन नैनन ते घनहारे, निस दिन बरसत नैन हमारे।
संदेशनी मधुवन कूप भरे, हमारे हरि हारिल की लकड़ी, जा पर दीनानाथ ढरे, हरि संग खेलत हैं सब फाग, निर्गुण कौन देश को वासी। साहित्य लहरी के अंत में एक पद है जिसमें सूर अपनी वंश परंपरा देती हैं। उस पद के अनुसार सूर पृथ्वीराज के कवि चंद्रबरदाई के वंशज ब्रह्मभट्ट थे। चंद कवि के कुल में हरिचंद हुए, जिनके सात पुत्रों में सबसे छोटे सूरजदास या सूरदास थे। ऐसा साहित्य लहरी के एक पद से हमें ज्ञात होता है। अब बात करते हैं विभिन्न आलोचकों द्वारा सूरदास जी के बारे में कहे गए कुछ प्रमुख कथन। पहले आलोचक रामचंद्र शुक्ल, इन्होंने सूरदास जी के बारे में जो कहा है वो इस प्रकार है। सूर में जितनी भाव विभोरता है उतनी बाग विदग्धता भी। दूसरा इनका कथन है, सूर सागर किसी चली आती हुई गीत परंपरा का, चाहे वह मौखिक ही रही हो, पूर्ण विकास सा प्रतीत होता है। तीसरा इनका कथन है, ऐसा लगता है कि यशोदा यशोदा न रही मानो सूर हो गई, और सूर सूर न रहे यशोदा हो गए। चौथा इनका कथन है, सूर का संयोग वर्णन एक क्षणिक घटना नहीं है, प्रेम संगीत में जीवन भी एक गहरी चलती धारा है जिसमें अवगाहन करने वाले को दिव्य माधुर्य के अतिरिक्त और कहीं कुछ नहीं दिखाई पड़ता। पांचवा इनका कथन है, सूर को उपमा देने की एक सनक सी चढ़ जाती है और वे उपमा पर उपमा, उत्प्रेक्षा पर उत्प्रेक्षा कहते चले जाते हैं। सूर सागर, छठा कथन है इनका, सूर सागर वास्तव में एक महासागर है जिसमें हर प्रकार का जल आकर मिला है। जिस प्रकार इसमें मधुर अमृत है उसी प्रकार कुछ खारा फीका और साधारण जल भी है। सातवां रामचंद्र शुक्ल जी का कथन है, बाल चेष्टा के स्वाभाविक मनोहर चित्रों का इतना बड़ा भंडार और कहीं नहीं है जितना बड़ा सूर सागर में है। आठवां इनका कथन है, शैशव से लेकर कौमार्य अवस्था तक के क्रम में लगे हुए न जाने कितने चित्र मौजूद हैं, उनमें केवल बाहरी रूपों और चेष्टा का ही विस्तृत और सूक्ष्म वर्णन नहीं है। कवि ने बालकों की अंत प्रकृति में भी पूरा प्रवेश किया है और उनके बाल भावों की सुंदर स्वाभाविक व्यंजना की है। नमा इनका कथन है, सूर में जितनी सहृदय और भावुकता है उतनी चतुरता और बाग विदग्धता भी है। किसी भी बात को कहने के न जाने कितने टेढ़े मेढ़े ढंग उन्हें मालूम थे। गोपियों के वचन में कितनी विदग्धता और वक्रता भरी है।
दसवां कथन रामचंद्र शुक्ल का, जयदेव की वाणी की स्निग्ध पीयूष धारा जो काल की कठोरता में दब गई थी, अवकाश पाते ही लोक भाषा की सरलता में परिणत होकर मिथिला की अमराइयों में विद्यापति के कोकिल कंठ से प्रकट हुई और आगे चलकर ब्रज के कुंजों के बीच फैले मुरझाए मनों को सींचने लगी। आचार्यों की छाप लगी हुई आठ वीणाएं श्री कृष्ण की प्रेम लीला का गान करने लगी, जिसमें सबसे ऊंची सुरीली और मधुर झंकार अंधे कवि सूरदास की वीणा की थी। ग्यारहवां कथन रामचंद्र शुक्ल जी का, श्रृंगार की श्रृंगार का रस राजत्व यदि किसी कवि ने दिखाया है तो वह सूर ने। बारहवां कथन है इनका, सूर का वियोग वर्णन खाली बैठे का काम है, वह सीता के वियोग की तरह परिस्थिति जन्य नहीं। तेरहवां कथन इनका, वात्सल्य और श्रृंगार के क्षेत्र का जितना अधिक उद्घाटन सूर ने बंद आंखों से किया उतना किसी और कवि ने नहीं, वह उन क्षेत्रों का कोना कोना झांकाए। चौदहवां कथन, यदि भाषा को लेकर देखते हैं तो वह ब्रज की चलती बोली होकर भी एक साहित्यिक भाषा के रूप में मिलती है, जो अन्य प्रांतों के कुछ शब्दों और प्रत्ययों के साथ साथ पुरानी काव्य भाषा अपभ्रंश के शब्दों के लिए हुए है। सूर की भाषा बिल्कुल बोलचाल की भाषा नहीं है। अब दूसरे आलोचक आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के कथन इन सूरदास जी के बारे में। सूरदास के सूर सागर में इतने अधिक राग हैं कि उन्हें देखकर समस्त जीवन संगीत साधना में अर्पित कर देने वाले आज के संगीतज्ञ को, को भी दांतों तले उंगली दबानी पड़ती है। दूसरा कथन इनका, सबसे बड़ी विशेषता सूरदास की ये है कि उन्होंने काव्य में प्रयुक्त एक भाषा को इतना सुंदर, मधुर और आकर्षक बना दिया कि लगभग 400 वर्षों तक उत्तर पश्चिम भारत की कविता का सारा राग, विराग, प्रेम, प्रतीति, भजन भाव उसी भाषा के द्वारा विभक्त हुआ। तीसरा कथन आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के, सूरदास जब अपने काव्य विषय का वर्णन शुरू करते हैं तो मानो अलंकार शास्त्र हाथ जोड़कर उनके पीछे पीछे दौड़ा करता है। उपमाओं की बाढ़ आ जाती है, रूपकों की वर्षा होने लगती है। चौथा कथन, हम बाल लीला से भी बढ़कर जो गुण सूरदास में पाते हैं वह है उनका मातृ हृदय चित्रण। माता के कोमल हृदय में बैठने का बैठने की अद्भुत शक्ति है इस अंधे में। पांचवा कथन हजारी प्रसाद जी का, सूरदास ही ब्रजभाषा के प्रथम कवि हैं और लीला गान का महान समुद्र सूरदास सूरसागर ही उनका प्रथम काव्य है। छठा सूरदास जहाँ पुत्रवती जननी के प्रेम पल्लवित हृदय को छूने में समर्थ हुए हैं, वहीं वियोगिनी माता के करुण विगलित हृदय को भी छूने में समर्थ हुए हैं। सातवां कथन इनका, भृगम भ्रमर गीत में जिस वियोग का वर्णन है वह सोलह आना वियोग है, अर्थात गोपियों में संयोग की भावना का पूर्णतः लोप हो गया है। उनका विरह इतना गहरा है कि देश, काल और पात्र से सर्वथा मुक्त हो गया है। अगले आलोचक शिव कुमार मिश्र सूरदास जी के बारे में कहते हैं कि सूर की भक्ति भाव, सूर की भक्ति कविता वैराग्य, निवृत्ति अथवा परलोक की चिंता नहीं करती, बल्कि वह जीवन के प्रति असीम अनुराग, लोक जीवन के प्रति अप्रतिहत निष्ठा तथा प्रवृत्ति परक जीवन पर बल देती है। वहीं राम स्वरूप चतुर्वेदी जी ने कहा है कि सूरदास ने अपने काव्य के लिए जो जीवन क्षेत्र चुना है वह सीमित है, पर इसके बावजूद उनकी लोकप्रियता व्यापक है। इसका मुख्य कारण यह है कि उनका क्षेत्र गृहस्थ जीवन और परिवार से जुड़ा है। मैनेजर पांडे सूरदास जी के बारे में कहते हैं, प्रेम कितना, प्रेम जितना गहरा होगा संयोग का सुख उतना ही अधिक होगा। प्रेम जितना गहरा होगा संयोग का सुख उतना ही अधिक होगा। प्रेम के खंडित होने का डर और वियोग की वेदना भी उतनी ही अधिक होगी। गोपियों का प्रेम ऊपरी नहीं है, इसीलिए अलगाव का दर्द अधिक गहरा है। गोपियों की विरह व्यंजना में उनकी आत्मा की चीख प्रकट हुई है। नंद दुलारे वाजपेयी सूरदास जी के बारे में कहते हैं, सूर ने समूचे प्रसंग को एक अनूठे विरह काव्य का रूप दिया है, जिसमें आदि से अंत तक ब्रज के दुख की कथा कही गई है। द्वारिका प्रसाद सक्सेना जी ने कहा है, सूर ने बालकों के हृदयस्थ मनोभावों को बुद्धि, चातुर्य, स्पर्धा, खोज, प्रतिद्वंदिता, अपराध करके उसे छिपाने और उसके बारे में कुशलतापूर्वक सफाई देने आदि प्रवृत्ति के भी बड़े हृदयग्राही चित्र अंकित किए हैं। अगले आलोचक हरवंश लाल शर्मा सूरदास जी के बारे में कहते हैं, सूर का वात्सल्य भाव विश्व साहित्य में अपना विशेष स्थान रखता है। दूसरा कथन इन्हीं का, सूरदास की अंतर्दृष्टि मानव हृदय की तह में गोता लगाकर भाव रत्न लाने में बेजोड़ है। बालकों के दिनचर्या के सूक्ष्म से सूक्ष्म भेद को, छोटे से छोटे व्यापार की गूढ़ से गूढ़ अनुभूति को चित्र करना कभी नहीं भूल सका। अगले आलोचक रामकुमार वर्मा सूरदास जी के बारे में कहते हैं, बाल कृष्ण के शैशव में, कृष्ण के मचलने में तथा माता यशोदा के दुलार में हम विश्व विश्वव्यापी माता पुत्र प्रेम देखते हैं। अगले आलोचक हैं डॉक्टर किशोरी लाल।
किशोरी लाल जी ने सूरदास जी के बारे में कहा है, वास्तव में सूर और तुलसी जितने बड़े भावुक, संवेदनशील और गंभीर भावानुभूतियों के धनी थे, उसी कोटि के भाषा, अलंकार, ध्वनि आदि तत्वों के मर्मज्ञ भी थे। अगले आलोचक वियोगी हरि सूरदास जी के बारे में कहते हैं, सूर ने यदि वात्सल्य को अपनाया तो वात्सल्य ने सूर को अपना एकमात्र आश्रय स्थान मान लिया। सूर का दूसरा नाम वात्सल्य और वात्सल्य का दूसरा नाम सूर है। सूर और वात्सल्य में घनिष्ठ संबंध है। तो इस प्रकार हमने आज सूरदास जी के बारे में जाना। यदि आपको वीडियो पसंद आए, लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि आपको अगले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।